चरणों में होने वाली सहकारी बैंक की भर्ती परीक्षा अब स्थगित कर दी गई है। 407 पदों पर भर्ती के लिए परीक्षा होनी थी, जिसे छत्तीसगढ़ व्यापम ने स्थगित अब कर दिया है। तो बताया जा रहा है कि आचार संहिता लगने की वजह से परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है और व्यापम ने कहा है कि चुनाव आयोग से पूछकर नई तारीख अब जारी की जाएगी। तो देखिए, छत्तीसगढ़ में चुनाव हो रहे हैं, आचार संहिता लग चुकी है और उसके बाद अब देखिए बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है कि आचार संहिता लगने की वजह से फिलहाल तो परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है और व्यापम ने साफ कहा है कि चुनाव आयोग से अब पूछा जाएगा और उसके बाद नई तारीख जारी की जाएगी। तो अब देखने वाली बात होगी कि चुनाव आयोग से क्या कुछ बात होती है और उसके बाद नई तारीखें क्या जारी होती है। तो आपको फिलहाल बता दें कि पंद्रह अक्टूबर में को दो चरणों में ये परीक्षा होनी थी। चार सौ सात रिक्त पद बताए जा रहे हैं, जिसके लिए व्यापम ने ये भर्ती परीक्षा निकाली थी और जो छात्र इंतजार कर रहे थे कहीं ना कहीं उनके लिए ये बड़ा झटका है, क्योंकि परीक्षा को अब स्थगित कर दिया गया है। तो देखिए अब सहकारी बैंक परीक्षा जो टली है, अब इसको लेकर आयोग से चर्चा की जाएगी, उसके बाद नई तारीखें जारी की जाएगी। इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी नीलेश हमारे साथ जुड़ गए, सीधा उनका रुख करेंगे। नीलेश, देखिए कहीं ना कहीं जो छात्र इन परीक्षा की तैयारी कर रहे थे उनके लिए कहीं ना कहीं एक बड़ा झटका है कि परीक्षा को स्थगित कर दिया। हालांकि ये जरूर कहा गया है कि आयोग से बातचीत करने के बाद नई तारीखें जारी की जाएंगी।
जी बिल्कुल, ये जो परीक्षा 15 तारीख को होनी थी इसके लिए न सिर्फ तिथि घोषित की गई थी बल्कि ये एडमिट कार्ड भी जारी कर दिए गए थे, परीक्षा सेंटर दे दिए गए थे। यानी कि जो तैयारी करने वाले लोग थे उनकी अपनी पूरी तैयारी थी देने के लिए।
हम्म।
अब चूंकि अंदाजा ये लगाया जा रहा है कि नई तारीख जो है वो चुनाव होने के बाद ही घोषित की जाएगी, यानी कि 17 सितंबर नवंबर को, माफ करिएगा, 17 नवंबर को दो चरणों में जो चुनाव होने हैं छत्तीसगढ़ में, दूसरा चरण 17 नवंबर का है।
हम्म।
17 नवंबर के बाद हो सकता है कि तारीख घोषित की जाए या फिर 3 दिसंबर को चुनाव परिणाम आने के बाद।
हम्म।
इसी जो बैंक अपेक्स बैंक की एक अन्य परीक्षा भी 29 तारीख को होनी है, जिसकी तारीख पहले से घोषित है, उसको लेकर अभी तक कोई जानकारी नहीं आई है, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि वो भी परीक्षा स्थगित की जा सकती है। बता दें कि चुनाव आचार संहिता लगने से पहले ये तिथि घोषित हो चुकी थी, इसलिए ये व्यापम से जब मेरी पहले बातचीत हो रही थी इसी मामले में तो उनका कहना था कि चूंकि पहले से तिथि घोषित है तो हो सकता है कि कोई दिक्कत ना आए, हम परीक्षा करा लें।
हम्म।
लेकिन कल देर रात एक आदेश जारी करते हुए व्यापम की ओर से ये कहा गया कि अभी परीक्षा स्थगित कर दी जा रही है और अगली तारीख जब भी निर्वाचन आयोग से हम लोग बातचीत करेंगे, उनके उनके जो निर्देश होंगे उसका पालन करते हुए हम देंगे। इस परीक्षा में कम से कम तीस हजार से ज्यादा बच्चे जो हैं, जो तैयारी करने वाले अभ्यर्थी, वो शामिल होने वाले थे। 407 पदों की जो परीक्षा थी। जी।
तो चलिए, जैसा कि नीलेश बता रहे हैं कि अब बातचीत की जाएगी निर्वाचन आयोग से और उसके बाद ही तस्वीर साफ होगी कि अब परीक्षा की अगली तिथि क्या आपको सामने निकल कर आती, तब तक छात्रों को इंतजार करना पड़ेगा। नजरें आप बना रखिएगा नीलेश, आगे भी अपडेट लेंगे। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए।